ॐ गण गणपतये नमः। श्री गुरुदेव दत्त। नमस्कार मित्रों, Prophet666 चैनल में आपका स्वागत है। कैसे हो आप? आशा करती हूँ कि आप ज़रूर कुशल मंगल होंगे।
आज इस वीडियो में मैं आपको दुर्गा माता के एक अत्यंत चमत्कारी और गुप्त सिर्फ चार शब्दों के बीज मंत्र के बारे में बता रही हूँ, जिसको बोलने से साधक जगत माता को प्रसन्न कर सकता है और उनके आशीर्वाद से उसके मन में बसी किसी भी इच्छा या मनोकामना की पूर्ति कर सकता है या किसी भी महत्वपूर्ण हेतु, उद्देश्य, काम या कार्य में सफलता पा सकता है। इस छोटे से चार शब्दों के मंत्र से सब कुछ संभव हो सकता है। जो लोग हर चीज़ के लिए सिर्फ एक मंत्र की खोज में है, ऐसे लोगों के लिए यह एक रामबाण शक्ति मंत्र है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आ जाएगा तो कृपया सब्सक्राइब करना मत भूलिए और तुरंत नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करें। यह एक अत्यंत चमत्कारी महामंत्र है जिसको बोलने से साधक की हर इच्छा या कठिन से कठिन मनोकामना पूरी होगी। उदाहरण के तौर पर अगर साधक धन दौलत, संपत्ति, वाहन या मकान पाना चाहता है तो उसकी यह इच्छा पूरी होगी। या अगर वह अपने शत्रु, गुप्त शत्रु, दुष्ट प्रतिद्वंदियों से मुक्ति पाना चाहता है तो उसकी यह मनोकामना पूरी होगी। या अगर साधक रोगों या अन्य किसी भी परेशानी या पीड़ा या जादू टोने, भूत प्रेत से छुटकारा पाना चाहता है तो उसकी यह इच्छा पूरी होगी। यह मंत्र अलौकिक या मायावी शक्तियाँ और सिद्धियाँ और आध्यात्मिक विकास करने के लिए भी बोला जा सकता है। यानी कि संक्षेप में यह अमोघ मंत्र किसी भी हेतु की पूर्ति कर सकता है। साधक इस मंत्र का जितना चाहे उतना जाप कर सकता है। मंत्र का जाप करने के लिए विशिष्ट पूजा विधि, दिशा, आसन, माला इत्यादि के बंधन नहीं है, लेकिन दुर्गा माता पर अटूट भक्ति होना अनिवार्य है।
साधक इस मंत्र का जाप किसी भी दिन से शुरू कर सकता है और मंत्र का जाप शुरू करने के पहले दुर्गा माता के ब्रह्मांड रूप का एक पल स्मरण करना है और जिस मनोकामना या हेतु की पूर्ति करनी है उसके बारे में एक पल सोचकर उसका वाचिक या मानसिक जाप करना है। साधक इस मंत्र का बिना किसी भी हेतु या उद्देश्य की पूर्ति करने के लिए भी जाप कर सकता है। ऐसा करने से दुर्गा माता प्रसन्न होकर उसका कल्याण करेगी। इस मंत्र का पूरा लाभ एक लाख पच्चीस हजार बार मंत्र जाप पूरा होने के बाद मिलेगा। मंत्र छोटा सा होने के कारण मंत्र जाप की संख्या पूर्ण करने के लिए ज़्यादा दिन नहीं लगेंगे। और अगर साधक की इच्छा हो तो वह हर दिन एक निर्धारित संख्या के लिए जाप कर सकता है। इस मंत्र का उल्लेख एक अत्यंत विश्वसनीय तंत्र में पाया जाता है, इसीलिए यह दुर्गा माता को प्रसन्न करने का एक विश्वसनीय और आजमाया हुआ मंत्र है। अब मैं आपको मंत्र सुनाने जा रही हूँ, कृपया ध्यान से सुनिए। मंत्र इस प्रकार से है। ओम एम म्लोम नमः। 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 अगर आपको हमारा चैनल पसंद आ गया हो तो कृपया सब्सक्राइब करना मत भूलिए। प्रभु सबका कल्याण करेंगे।